नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चेक्स वर्ल्ड। तो सबसे पहले आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज हम दिवाली पे बनाएँगे कुछ मीठा। तो मीठे में आज हम बनाएँगे gulabjamun. तो gulabjamun आज हम रवे का इस्तेमाल करके बनाएँगे। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा recipe देखना पसंद है तो चैनल को subscribe कर लें, जिससे हर नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता रहे। सबसे पहले हम यहाँ पे सिरप बनाएँगे तो उसके लिए हम पतीले के अंदर दो बाउल पानी निकाल लेंगे। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। दो बाउल पानी डालने के बाद पानी को गर्म होने देना है। पानी जैसे गर्म होने लगे तब हम इसके अंदर डालेंगे तीन इलायची। आप यहाँ पे इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इलायची डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे चीनी। दो बाउल हमने यहाँ पे पानी इस्तेमाल किया था, दो बाउल हम यहाँ पे चीनी इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे आप ये याद रखें कि अगर आप तीन बाउल पानी ले रहे हैं तो तीन बाउल ही चीनी का इस्तेमाल करें। चीनी डालने के बाद आप देखेंगे हमारा पानी अच्छे से गर्म होने लगा है। तब हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो फ़ूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अच्छे से हमें चीनी और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है और पानी को हमें यहाँ पे गर्म होने देना है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारे पानी में से अच्छे से बॉयल आना शुरू हो चुका है, चीनी भी मेल्ट हो चुका है। तब हम इसके अंदर डालेंगे टू टेबल स्पून रोज सिरप। अगर आपके पास रोज सिरप नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। रोज सिरप से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप यहाँ पे रोज सिरप का इस्तेमाल करें और अच्छे से पानी को खौला लें। तो यहाँ पे हमारा चाशनी बन करके तैयार हो चुका है। उसके बाद हमें यहाँ पे कढ़ाई लेना है और गैस का फ्लेम अभी हमें ऑन नहीं करना है। उसके बाद हम कढ़ाई के अंदर दो बाउल दूध डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने काउ Milk का इस्तेमाल किया है, आप कोई से भी Milk का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो बाउल दूध डालने के बाद अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और दूध को गर्म कर लेंगे। दूध हमारा यहाँ पे हल्का गर्म हो चुका है। तब हम इसके अंदर डालेंगे एक टेबल स्पून घी। घी को हम यहाँ पे मेल्ट होने देंगे। दूध और घी को अच्छे से मिलाना है जब तक हमारा घी जो है वो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। हमें यहाँ पे दूध और घी को अच्छे से मिक्स करते रहना है। तो आप देखेंगे हमारा दूध और घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसके अंदर डालेंगे एक बाउल सूजी। ये हमें बारीक सूजी का इस्तेमाल करना है, मोटे सूजी का इस्तेमाल नहीं करना है। दो बाउल यहाँ पे हमने दूध लिया था, एक बाउल हम यहाँ पे सूजी लेंगे। दो इस टू वन का यहाँ पे रेशियो हमें याद रखना है। सूजी डालते ही हम यहाँ पे दूध और सूजी को अच्छे से कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। जैसे जैसे आप स्टर करेंगे आप देखेंगे हमारा सूजी जो है वो दूध को एब्जॉर्ब करने लगा है। और गैस का फ्लेम आप यहाँ पे बिल्कुल लो रखें और अच्छे से स्टर करते रहे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे सूजी ने हमारे दूध को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है और थोड़ा थिक सा हो चुका है। तब हम इसके अंदर डालेंगे two tablespoon milk powder. बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। पाउडर डालने के बाद हम दोबारा से सूजी और Milk Powder को अच्छे से स्टर करते रहेंगे। कंटिन्यूसली स्टर करने के बाद आप देखेंगे सूजी हमारा अच्छे से एक डो के फॉर्म में बन चुका है। तब तक हमें सूजी को मिक्स करना है जब तक हमारा सूजी जो है वो कढ़ाई को छोड़ नहीं देता। तो कंटिन्यूसली आप इसको स्टर करते रहे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारे सूजी ने कढ़ाई को अच्छे से छोड़ दिया है। तब हम इसको एक परात के अंदर निकाल लेंगे और परात में निकालने के बाद हम यहाँ पे हाथ में थोड़ा सा घी लगाएँगे और डो को अच्छे से यहाँ पे हमें गूंथना है। और यहाँ पे हमारा सूजी जब हल्का ठंडा हो जाएगा ना, फिर हमें यहाँ पे सूजी को अच्छे से गूंथना है। अगर आप गरम गरम अच्छे से सूजी को गूंथेंगे हाथ जल सकता है तो अच्छे से थोड़ा ठंडा कर ले सूजी को, ज़्यादा ठंडा ना करें, नहीं तो हमारा सूजी जो है वो टाइट हो जाएगा। हल्का ठंडा हो जाए तभी आप इसको गूंथे। गूंथने के बाद यहाँ पे हमारा सूजी का जो सॉफ्ट डो है वो बन करके तैयार हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पे gulabjamun बनाना तैयार करेंगे। gulabjamun बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा सा डो लेना है। डो को हाथ में रख करके हम इसको अच्छे से रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद हम इसके बीच में थोड़ा सा होल करेंगे और यहाँ पे हम एक किशमिश इसके बीच में डाल देंगे। इससे क्या होगा ना, हमारे gulabjamun के अंदर गांठ नहीं बनेगा और अच्छे से हमें इसको रोल कर लेना है, गोल सा शेप दे देना है। तो यहाँ पे हमारा एक gulabjamun बन करके तैयार हो चुका है। और इस बात का आप यहाँ पे ध्यान रखें कि जब आपका रवा जो है वो गर्म हो तभी आप यहाँ पे gulabjamun बनाएं। ठंडा होने के बाद gulabjamun जो है वो नहीं बनता है। यहाँ पे हमने सभी gulabjamun बना करके तैयार कर लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे कढ़ाई लेना है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे रिफाइंड ऑयल और रिफाइंड ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसके अंदर डालेंगे gulabjamun. तो एक एक करके हम इसके अंदर gulabjamun डालेंगे और गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रखेंगे। लो फ्लेम रख करके ही हम यहाँ पे gulabjamun को अच्छे से पकाएंगे। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारे gulabjamun जो है वो कलर चेंज करना शुरू कर चुके हैं। तब हम gulabjamun को यहाँ पे आराम से फ्लिप करेंगे और सभी gulabjamun को अच्छे से पका लेंगे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारे gulabjamun जो है वो नीचे के साइड से भी अच्छे से पकना शुरू हो चुका है। तब हम यहाँ पे gulabjamun को दोबारा से फ्लिप करेंगे। तो दोनों साइड से हमने gulabjamun को अच्छे से पका लिया है और रेडिश ब्राउन कलर का कर लिया है। इससे ज्यादा हमें यहाँ पे gulabjamun को नहीं पकाना है। एक अच्छा सा कलर आ चुका है। अब हम इन gulabjamun को एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बैच में गुलाब पाँच से छह gulabjamun को अच्छे से पका लिया है। और अब हम gulabjamun को गरम गरम सिरप के अंदर डाल देंगे और एक घंटे के लिए सोख होने देंगे। और इसी तरीके से हम यहाँ पे gulabjamun बना करके सिरप के अंदर डालते रहेंगे। gulabjamun यहाँ पे हमारा बन करके तैयार हो चुका है। दिवाली के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट sweet है। आप इसको बना करके ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही आसान है बनाना। आपको मेरा ये recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नए नए वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पे बने रहें। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।